मेरे प्यारे देश वासियों, आम तोर पर मन की बात, उसमें मैं कई विश्यों को लेकर के आता हूँ, लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है, कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भहेंकर संकट, ऐसे में मैं और कुछ बाते करू, वो उचित नहीं होगा, लेकिन सबसे पहले मैं सभी देश वास्यों से शमा मागता हूँ, और मेरी आत्मा कहती है का आप मुझे जरूर शमा करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं, जिसकी वेज़ा से आपको कई तरह की कठेनाईयां उठानी पड़ रही हैं, खास करके मेरे गरीब भाई बहनों को देखता हूँ, तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधान मंत्री है, हमें इस मुसीबत में डाल दिया, उनसे भी मैं विशेस रुपजेक शमा मागता हूँ, हो सकता है, बहुत से लोग मुझसे नाराज भी होंगे, कि ऐसे कैसे सब को घर में बंद कर रहे हूँ, मैं आपकी दिक्कते समझता हूँ, आपकी परिशानी भी समझता हूँ, लेकिन भारत जैसे 130 करोड के आबादी वाले देश को करोना के खिलाब लड़ाई के लिए ये कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था, करोना के खिलाब लड़ाई, जीवन और मृत्ति के बीच की लड़ाई है, और इस लड़ाई में हमें जीतना है, और इसलिए ये क कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे, किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए, लेकिन दुनिया के हालाद देखने के बार लगता है, कि यही एक रास्ता बचा है, आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है, मैं फिर एक बार आपको जो भी असुविदा हुई हैं, कठिनाई हुई हैं, इसके लिए छमा वागता हूँ, साथियों हमारी यहां कहा गया है, एवम एव विकारह, अपी तरुनह, साध्यते सुखम, यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए, बाद में रोग, असाध्य हो जाते हैं, तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है, और आज पुरा हिंदुस्तान हर हिंदुस्तानी यही कर रहा है, भायों, बेहनों, माताओं, बुजुर्गों, कोरोना वाइरस ने दुनिया को कैद कर दिया है, यह ज्यान, विज्यान, गरीब, संपन, कमजोर, ताकतवर, हर किसी को चुन में बना है, नहीं यह कोई छेत्र देखता है, और नहीं कोई मौसम, यह वाइरस इनसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है, और इसलिए सभी लोगों को पुरी मानव जाती को इस वाइरस के खत्म करने के लिए एक जुट होकर संकल्प लेना ही होगा कुछ लोगों को लगता है कि वो लोकडाउन का पालन कर रहे हैं, तो ऐसा करके कुछ मानव जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं, अरे भाई, यह ब्रह्म पालना सही नहीं है, यह लोकडाउन आपके खुद के बचने के लिए है, आपको अपने को बचाना है, अपने परिव लक्षमन डेखा का पालन करना ही है, साथियों मैं ये भी जानता हूँ कि कोई कानून नहीं तोड़ना चाहता, नियम नहीं तोड़ना चाहता, लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, क्योकि अब भी वो स्थीती की गंबिर्ता को नहीं समझ रहे हैं, ऐसे लोगों को यही कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे तो कुरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी आज ये सब पच्ता रहे हैं साथियों हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम स्वास्थम सरवार्त साधनम यानि आरोग्यही सबसे बड़ा भाग्या है दुनिया में सभी सुख का साधन स्वास्थ ही है ऐसे में दियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं चात्यों इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं जो गरों में नहीं गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं खास करके हमारी नर्सिस बहने हैं नर्सिस का काम करने वाले भाई हैं डॉक्टर हैं परड़ा मेडिक कर स्टाफ हैं ऐसे साथ ही जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं आज हमें उन से प्रेणा ले ली हैं बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर मात की हैं उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है मेरा बहुत मन था इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे साथियों के अनुभव उनसे हुई पहले हमारे साथ जुड़ेंगे स्री राम गंपा तेजा जी वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है आईए उनके अनुभव सुनते हैं येस राम नमस्ते जी आराम नमस्ते नमस्ते मैंने सुना कि आप कोरोना वाइरस के इस गंबीर संकर से बाहर निकले हैं जरूर मैं आप से अपना अनुभव मैं सुनना चाहता था मैं आईटी सेक्टर के एंपलॉई हूं काम के वज़े से दुबाई गया था मैं मीटिंग के लिए वहाँ पे जाने अंजाने इसे हो गया था वापस आते ही फीवर वो सब चाल हो गया थे जी तो पांचे दिन के बाद डॉक्टर्स की और था पॉस्टिव आ गया था तब गांधी हॉस्पिटल गौर्न्मेंट हॉस्पिटल हाइदरबाद में वहाँ पे एड्मिस किये थे मुझे और उसके बाद सब्दाद इनके बाद ठीक हो गया था मैं और डिस्टार्ज हो गया था तो थोड़ा धराम ना था यह सब य पहले तो बहुत डर गया था पहले तो बिलीव भी नहीं कर रहा था मैं की हो गया ऐसा-कैसे हुआ था क्योंकि इंडिया में किसी को दो तीन लोग को आया था तब तो कुछ नहीं पता था इसके बारे मैं पर एंच्पिटल में जब एडमिट के थे मुझे क्वारिंटीन मे तो पहले जब धर था लेकिन उसके बाद ऐसे लगा कि हाँ इतने एच्छे लोगे के साथ हूँ उनको पता है क्या करना है परिवार के लोगों की मनस्तिती क्या थी जब मैं हॉस्पिटल में एड्मिट हुआ था पहले तो सब बहुत स्ट्रेस में थे ज़्यादा एटेंशन वह सब था लेकिन हाँ सबसे पहले तो उनका भी टेस्स किये थे सबका नेगटिव आ गया था वह सबसे बड़ा आपने परिवार की क्या सावधानिया रखी परिवार के लिए तो पहले उसके बार में जब पता चला तब तो मैं क्वारेंटीन के बाद भी डॉक्टर्स ने बताया थे कि और 16 दिन गर पे रहना हैं और अपने रूम में रहना और सेल्फ को और हॉस क्वारेंटिन रखने क के लिए बोलते हैं तो आने के बाद भी मैं अपने गर में हूं मेरे रूम में रहता हूं ज़्यादा तक मास्क रखे रहता हूं दिन बस जब बाहर काने के लिए कुछ होगा हैंड वाशिंग हो सब इंपोर्टेंट हैं चलिए राम आप स्वस्त होकर के आये हैं आपको और मीडिया में वाइरल कीजिए तो क्या होगा कि लोग डर भी नहीं जाएंगे इसे सेम टाइम केर करने से कैसे बच सकते हैं वह भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा हाँ यह ऐसा है कि बाहर आते देख रहा हूं सब क्वारंटीन मतलब एक जेल में जाने के ज स्टिग्मा नहीं होने चाहिए उसके उपर चलिए राम बहुत पहुत शुब कामना है आपको थैंक यू थैंक यू थैंक यू जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बार डॉक्टरों ने दिये इसी का कोरोना को पराजित किया है और उनका तो पूरा परिवार इस संकट में फस गया था नौजवान बेटा भी फस गया था आईए आगरा के शिमान अशोक कपूर के साथ हम बात करते हैं अशोक जी नमस्ते नमस्कार जी मेरा सभाग्य आपसे बात हो रही है चलिए हमारा भी को इसलिए किया क्योंकि आपका पूरा परिवार इस संकट में फसा था जुरूर जानना चाहूंगा कि आपको यह समस्या संक्रमन का पता कैसे चला क्या हुआ अस्पटाल में क्या हुआ ताकि मैं आपकी बात सून करके अगर कोई चीजे देश को बताने जैसी होगी तो मैं उसका उप्योग करूंगा बिल्कुल साथ ऐसा साथ कि मेरे दो बेटे हैं यह इटली कहते वहाँ पर फेर था शूस का हम यह चूते का काम करते हैं जी फैक्टिया मैनुफेक्शिंग का तो वहां गयते इटली फेर पर जब यह वापिस आए ना तो हमारा दाबाद भी गया हैं तो उनको थोड़ी प्राबलोब होई तो वह उस्पिटल चले गए रहा मनौर लोया तो उन्होंने उनको पोजितिव बताया उसको उन्होंने शिफ्ट कर दिया सब जब आपको वहां से फोन आया कि आप उड़के साथ गए ता आप टेक्स कराएं तो दोड़ों बेचे मेरे ज्यां बिटे मैं मेरे वाइफ में अच्छी यर ओल और मेरे बैट आपके एवाइफ ऑर मे रहा मेरे बेटे की वाइफ और मेरा ग्रैंट्संग वह 16 साल का है तो हम उन्होंने पोजिटिव बताया तो अपको दिली लिए जाना है हम से अधरे नहीं हमें ठीक है जाए जग हस्टितल यह आगरे जोने बेजा उन्हें दो अमको आप डी कोई चार्ज नहीं किया इनकी बड़ी भीरवानी है आगरे के डॉक्टर्स की अटपिस्टेशन थी अपूरा उन्हें हमें सेयोग किया एंबुलेंस से आया है अग आप यह एंबुलेंस से ठीक ठाकते जो वाड था वहां को उन्होंने शिफ्ट कर दिया, हम छे को उन्होंने अलग लग रूम दिया, अच्छे रूम थे सब कुछ तो सर अम फिस चोदा दिन वहां होस्पिटल में अकेले रहते थे और डाक्टरों का जहां तक बात है बहुत स्योग राजी बड़ा अच्छा हमको लोगो ने ठीट किया, चाह स्टाफ हो, वह अपनी ड्रेस पेन के आते से सरपता नहीं चलता था, कि यह डाक्टर है, या वाड़ वो है, या नर्स है, जो कहते थे हम माल लेते हैं, बिदाल हमको किसी तरह की भी एक परसेंट भी प्राबलम नहीं आईए, आपका अंकट परिवार के सब को आ गया और 16 साल के बच्चे तक पहुंच गया, पेपर था सर, ICRC के पेपर थे ना, तो उसका पेपर था, हमने नहीं देखी जाएंगे बाद में, यह तो जिन्दिगी है, यह तो सब पेपर हो जाएगे, बस सही बात है, चलिए आपका अनुभव, इसमें काम आया, पुरे परिवार को विश्वाद भी दिला है, हिम्बत भी दिला ही, जी, हमने पुरे परिवार को गए, एक दूसरे का हमां सहरा रहा, मिलते नहीं थे, फोन पे बात कर लेते थे, मिलते बिलते नहीं थे, और डाक्टरों ने पूरी हमारी के जितनी होनी च आपने तरीके से आगरा में करिए भुखा है तो उसको खाना खिलाइए गरीपी जिंता किजिए और नियमों का लोग पानन करें लोगों को समझाईए कि आपका पूरिवार इस बिमारी में फसा था लेकिन आपने नियमों का पालन करके अपने परिवार को बचाये अगरे तो देश बच जाएगा हमने सार कि हमने अबला वीडियो बगरा यह बना किना चैनल में दिए इसलिए कि लोगों में अवेर नस रहे नहीं दिखाया भी है सोशल मीडिया में बहुत पॉपुलर करना चाहिए है जी जी और हमने अपनी कलोनी में जाम रहते हैं सब को हमने कह दिया देखो जी हम आगे हैं तो डरें नहीं कोई प्रॉब्लम है जाके टेस्ट कराएं और जो लोग वारे संग जो बिले होंगे या जो सब टेस्ट है सब इ प्राइनिक हुए बिना डरे बिना समय पर सही कदम उठाना समय पर डॉक्टरों से संपर करना और उचीत सावधानी रखते हुए इस महामारी को हम पराजित कर सकते हैं साथियों हम मेडिकल स्थर पर इस महामारी से कैसे निपट रहे हैं इसके अनुहव जानने के लिए मैं मैंने कुछ डॉक्टरों से बात की जो इस लड़ाई में पहली पंक्ती में मोर्चा समाले हुए हैं रोज मरा की उनकी गतिवीदी इनी पेसेंटों के साथ पढ़ती हैं आईए हमारे साथ दिल्ली से डॉक्टर नितिश गुपता जुड़े हैं नमस्ते डॉक्टर नमस्ते नमस्ते नितिश जी आप तो बिल्कुल मोर्चे पर डटे हुए हो तो मैं जानना चाहता हूं कि अस्पतालों में बाकी आपके साथियों का मूर कैसा है क्या है जरा सब का मूड अब बीट है आपका अशिरवाद सब के साथ है आपने दिया हुआ सारा हॉस्पिटल को जो भी आप सपोर्ट कर रहे हैं जो भी चीज़ हम मांग रहे हैं आप सब प्रोवाइट कर रहे हैं तो हम लोग बिल्कुल जैसे आर्मी बॉर्डरों पे लड़ी रहती ह है हम लोग बिल्कुल वैसे ही लगे हुए है और हमारा सिर्फ एक ही करतव है कि पेशेंट ठीक होके घर जाए आपकी बाद सही है यह यूद्ध जैसा स्थिती है और आप ही सब मोर्चा समाले बैटे हो आपको तो इलाज के साथ साथ मरीज की कांसिलिंग भी करनी पड़ती होगी है कि मरीज एकदम सुनके एकदम से डर जाता है कि यह क्या हो रहा है उसके साथ उनको समझाना होता है कुछ नहीं है अगले 14 दिन में आप ठीक होंगे आप घर जाएंगे बिल्कुल तो हम अभी तक ऐसे 16 मरीजों को घर भेज़ चुके हैं जब बात करते हैं तो overall क्य आता है आपके सामने जब डरे हुए लोग है तो उनकी चिंता क्या सताती है उनको यह लगता है कि आगे क्या होगा अब क्या होगा यह तो बिल्कुल एकदम जैसा वो बाहर की दुनिया में देखते हैं कि बाहर लोग इतने एक्पायर हो रहे हैं तो हमारे साथ भी ऐसा ही ह पर हम उनको समझाते हैं कि आपकी कौन सी दिक्कत किस दिन ठीक होगी आपका केस बहुत माइल्ड वाला है नॉर्मल जुकाम वाला जो केस होता है वैसे ही है तो जैसे वो ठीक हो जाता है पांक साथ दिन में आप भी ठीक हो जाएंगे फिर हम आपके टेप्स करेंगे जब नेगेटिव आएंगे तब आपको घर बेश सकते हैं और हम इसलिए उनकी बार बार हज दो तीन चार गंटे में उनके पास जाते हैं मिलते हैं उनको सवहलियत होती है पूरे दिन में तो ही उनको अच्छा लगता है उनका आत्मविश्वात बन जाता है शुरू में तो डर बनता है सबको हाँ जी सर बिल्कुल बनता है हम अपने टीम को बिल्कुल प्रोट्राइब करके रखते हैं कि ड़ने वाली कोई बात नहीं है कोई ऐसी चीज नहीं है अगर हम पूरी प्रिकॉशन लेंगे मरीश को अच्छे से प्रिकॉशन समझाएंगे कि आपको ऐसे करना हैं तो सब चीज़े ठीक रहेंगे चलिए डॉक्टर आपके यहां तो बहुत बड़ी मात्रा में पेशन भी आते हैं और आप बिल्कुल जी जान से लगे हैं आपसे बात करके अच्छा लगा मैं आपके साथ हूँ लड़ाई लड़ते रहे हैं आपका अशिरवाद रहे है बहुत सुब कामना है वही है थैंक यू नितेश जी आपको बहुत बहुत साधु हूआ आप जैसे लोगों के प्रयासों से भारत कोरोना के खिलाप लड़ाई में अवश्य विजय होगा मेरा आपसे आग्रह हैं कि आप अपना ध्यान रखे अपने साथियों का ध्यान रख दुनिया का अनुभव बताता है कि इस बिमारी से संकर्मित होने वाले वेक्तियों की संक्या अचानक बढ़ती है अचानक होने वाले इस वृद्धी की वज़ह से विदेशों में हमने अच्छी से अच्छी स्वास्त सेवा को जवाब देते हुई देखा है भारत में निरंतर प्रियास करना है एक और डॉक्टर हमारे साथ पूरे से जुड़ रहे हैं सिमान डॉक्टर बोर से नमस्ते अअब तो बिलकुल एक जनसेवा प्रभु सेवा के मिजाद से काम में लगे हैं तो मैं आज आप से कुछ बाते करना चाहता हूं जो देश वाच्छों के लिए आपके संदेश चाहिए एक तो अनेग लोगों के मन में प्रश्ण है कि कब डॉक्टर से संपर करना है और कब उनको कॉरोना का टेस्ट कराना है एक डॉक्टर के नाति और आप तो पूरी तरह आपने आपको इस कोरोना के मरीजों के लिए समर्पित कर दिया है तो आप की बात में बहुत ताकत है तो बैस सुनना चाहता हूं यहां पे वीजेवेडिकल कॉलिज पूर्श पूर्ण है वहां पे प्रोफेसर हूं और हमारे पूर्ण कोर्परिशन होस्पिटल नाइडव होस्पिटल कर दिए वहां पे जनेवरी 2020 से पूर्णिंग से चालों हो गय कर दिए ताक लोगों को डिशाच कर दिया है तो जो अभी बात के नौ टेस है यह अर अलसो वेरी इस्टेबल ए अलसो बूल जो वार्ण वार्ण बोड़ी में हो ते वह बी ते बेटिंग वेल यह रीकवरी आउट अट अप दी करोन वार्ण और अभी यहां पे जो प्रें किसी है लेकिन ऐसा मालों हो रहा है यह यह जो एक फाप्लाशन भी आफेक्ट और यह जो बुछलिशन अफेक्ट हों भी यह जो जो डिसी भार्ण स्रेह प्रण पंध्य। प्रण थे उ तो यह जो घ्यांसर फेस्ट काथिए गश्ड़ीं वह बात्य है वह भार्ण पे यहां suspect करके आते हैं international travelers है और जो contact में आए है आई से लोगों का सर हम स्वाब ले रहे हैं यह जो फैरेंगल स्वाब ले रहे हैं और नेजल स्वाब का रिपूट आने के बाद अगर positive निकला है तो हम positive वाड में अड्मित कर रहे हैं और यह जो अगर निकला तो उनको home quarantine का जाते हैं आप जड़ा बताईए अगर होम में भी रहे तो होम में भी quarantine आपको करना है छे फीट कम से कम तो आपको रखना है यह पहली बात दूसरी बात उनको माट की यूज करना है और बार बार हाथ साप करना है अगर आपके पास सानिटाइजेशन नहीं है तिर भी अपन शादा संपल साबुन और पानी से हाथ साफ करना है और जब आपको कांकी आएगी तो आप इसको पर खाकी करना है और जमीन पे ना गिरें और जमीन पे ना गिरने के वजय से वह अगर हाथ लग जाता है तो किसी को पासिबल नहीं होगा यह समझा रहे हैं जूसरी बात सम आप लोगडाउन हो गया है इन फाक्ट दूरिंग इस पर्टिक्लर सिट्वेशन एर पुरी टीम लगी है विश्वास है कि हमारे जितने भी पेशन्स आये हैं सब सुरक्षित हो करके अपने घर जाएंगे और देश में भी हम इस लड़ाई में जीतेंगे आप सब के लोगों की मदद से और हमें विश्वास है हम जीतेंगे ये लड़ाई जीत जाएंगे बहुत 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 सुप्ताम ना है डॉक्टर आपको धन्यवार डॉक्टर साथ्यों हमारी ये तमाम साथी आपको पुरे देश को इस संकट से बहार निकालने में जूटे हैं ये जो बाते हमें बताते हैं उन्हें हमें सुनना ही नहीं है बलकि अपने जीवन में उतारना भी है आज जब मैं डॉक्टरों का त्याग तपस्या समरपन देख रहाओं तो मुझे आचारिय चरक की कहुई बात याधाती है आचारिय चरक ने डॉक्टरों के लिए बहुत सटिक बात कही है और आज हमारे डॉक्टरों की जीवन में हम देख रहे हैं आचारिय चरक ने कहा है ना आत्मार्थम न अपिकरमार्थम अतभूत दयाम प्रती वर्तते यत चिकित सायाम सर्वम इति वर्तते यानि धन और किसी खास कामना को लेकर नहीं बलकि मरीज की सेवा के लिए दयाभाव रखकर कारे करता है वो सर्व स्रेष्ट चिकित सक होता है साथियो मानवता से भरी हुई हर नर्ष को आज में नमन करता हूँ आप सभी जिस सेवाभाव के साथ कारे करते हैं वो अतुलनिय है ये भी सैयोग है कि इस वर्ष यानि 2020 को पुरावीश्व International Year of the Nurse and Midwife के तोर पर मना रहा है इसका समन्द 200 वर्ष पुर्व 1820 में जन्म लेने वाली Florence Nightingale से जुड़ा हुआ है जिनोंने मानव सेवा को नर्सिंग को एक नई पहचान दी एक नई उचाई पर पहुँचाया दुनिया की हर नर्स के सेवा भाव को समर्पीत ये वर्ष निश्चित तोर पर पूरे नर्सिंग समुदाय के लिए बहुत बड़ी परीशा की घड़ी बन करके आया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इस इमतहान में नसिव सफल होगी बलकि अनेकों जीवन भी बचाएगी आप जैसे तमाम साथियों के होसले और जज़वे के कारण ही इतनी बड़ी लड़ाई हम लड़ पा रहे हैं आप जैसे साथी चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, परामेडिकल, आशा, एनम कारकरता, सभाई कर्मचारी हो आपके स्वास के भी देश को भाव चिंता है इसी को देखते हुए ऐसे करीब 20 लाग साथियों के लिए 50 लाग रुपिय तक के स्वास्त बीमा की गोश्टा सरकाने की है ताकि आप इस लड़ाई में और अधिक आत्मविश्वास के साथ देश का नेत्रूत्व कर सके हैं मेरे पहरे देश वास्यों करोना वाइरस के खिलाब इस जंग में हमारे आस पास ऐसे अनेएक लोग हैं जो समाज के रियल हीरो हैं और इस परिस्तिति में भी सबसे आगे खड़े हैं मुझे नरेद्र मोदी एपर नमो एपर बैंगलूरू के निरंजन सुधाकर हवाले जी ने लिखा है कि ऐसे लोग डेली लाइफ हीरोज हैं ये बात सही भी हैं ये वो लोग हैं जिन की वज़े से हमारी रोजमरा की जिन्दगी आसानी से चलती रहती हैं आप कलपना करिए कि एक दिन अपके घरों में नल में आने वाला पानी बंध हो जाए या फिर आपके घर की बिजली अचाना कट जाए तब ये डेली लाइफ हीरोज ही होते हैं जो हमारी दिक्कतों को दूर करते हैं जरह आप अपने पडोस में मोजूद छोटी परचुन की दुकान के बारे में सोचिए आज के इस कठीन समय में वो दुकानदार भी जोगिम उठा रहा है आखिर किसलिए इसलिए ना कि आपको जरुरत का सामान मिलने में कोई परेशानी ना हो ठिक इसी प्रकार उन के अपने काम में डटे हैं ताकि देश भर में आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई चेन में कोई रुकावट ना है आपने देखा होगा बैंकिंग सेवाओं को सरकार ने चालू रखा है और बैंकिंग सेक्तर के हमारे लोग पूरे लगन से पूरे मन से इस लड़ाय का नित् इतना धन्यवाद करें उतना कम है बड़ी संक्या में हमारे साथ ही इकॉमर्स से जुड़ी कंपनियों में डिलिवरी परसन के रुप में कार कर रहे हैं ये लोग इस कठीन दोर में भी ग्रॉसरीज की डिलिवरी देने में लगे हुए हैं जरा सोचिए कि आप लॉकडाउन के समय भी जो टीवी देख पा रहे हैं घर में रहते हुए जिस फोन और इंटरनेट का इस्तमाल कर रहे हैं उन सब को सुचारू रखने के लिए कोई ने कोई अपनी जिंदगी खपा रहा है इस दोरान आप पैसे अधिकाउंस लोग जो डिजिटल पेमेंट आसानी से कर प काले हुए है आज सभी देशवास्यों की तरफ से मैं उन सभी लोगों के प्रती आभार प्रकड करता हूं और उनसे अनूरवत करता हूं कि वे अपने लिए भी हर तरह के सेफ्टी प्रेकॉसंस ले अपना भी ख्याल रखे अपने परिवार जनों का भी ख्याल रखे मेरे पैरे देश्वास्यों, मुझे कुछ ऐसी घटनाओं का पता चला है, जिन में कोरोना वाइरस के संदीक्त और फिर जिने होम कॉरंटाइन में रहने को कहा गया है, उनके साथ कुछ लोग बुरा वरताव कर रहे हैं। ऐसी बाते सुनकर मुझे अत्यनत पिड़ा हुई है, यह बहुत दुर्भागे पोण है। हमें यह समझना होगा कि मौजूदा हालात में अभी एक दुसरे से सिर्फ सोशल डिस्टन्स बना कर रखना है, न की इमोशनल या हुमन डिस्टन्स। ऐसे लोग कोई अपरादी नहीं है, बलकि वायरस के संभवित पीडिद भर है। इन लोगों ने दूसरों को संक्रमन से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं। कई जगह पर लोगों ने अपनी जिम्मेदारियों को गंबितार से लिया है। यहां तक कि वायरस के कोई लक्षन नहीं दिखने पर भी उन्होंने खुद को कॉरूंटाइन किया। ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वे विदेश से लोटकर के आये हैं और दोहरी सावधानी वरत रहे हैं। वे यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि किसी भी सुरत में कोई दूसरा व्यक्ति इस वायरस से संक्रमित न हो पाए। इसलिए जब लोग खुद इतनी जिम्मेदारी दिखा रहे हैं तो उनके साथ खराब व्यहवार करना कहीं से भी जायद नहीं है। बलकि उनके साथ सहनुभूती पूरवक्त सहयोग करने की आवशक्ता है। कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगत तरीका सोशल डिस्टंसिंग है। लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टंसिंग का मतलब सोशल इंट्रेक्शन को खतम करना नहीं है। वास्तों में ये समय अपने सभी पुराने सामाजिक रिस्तों में नई जान फुकने का है। उन रिस्तों को तरो ताजा करने का है। एक प्रकार से ये समय हमें ये भी बताता है कि सोशल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और एमोशनल डिस्टंस गटाओ। मैं फिर कहता हूँ सोचियल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और इमोशनल डिस्टंस घटाओ कोटा से येश्वर्धन ने नरेन बोदी एप पर लिखा है कि वे लॉकडाउन में फैमिली बॉंडिंग को मजबूत कर रहे हैं बच्चों के साथ बॉर्ड गेम्स और क्रिकेट खेल रहे हैं किचेन में नई नई डिसेज बना रहे हैं जबलपूर की निरुपमा हरसेई जी नरेन बोदी एप पर लिखती हैं कि उन्हें पहली बार रजाई बनाने के अपने शौक को पुरा करने का मोका मिला है यही नहीं वो इसके साथ ही बागवानी का शौक भी पुरा कर रही हैं वहीं राईपूर के परिक्षित गुरु गाम के आर्यमन और जार्खन के सुरिज्जी का पोस्ट पढ़ने को मिला जिसमें उन्होंने अपने स्कूल के दोस्तों के E-Reunion करने की चर्चा की है उनका ये आइडिया काफी रोचक है हो सकता है कि आपको भी दसकों से अपने स्कूल कोलेज के दोस्तों से बाचित करने का मोका न मिला हो आप भी इस आइडिया को आजमा कर देखिए भूमनेश्वर के प्रत्युस और कोलकत्ता की वसूधा ने बताया कि वे आजकल उन किताबों को पढ़ रहे हैं जीने अब तक पढ़ नहीं पाये थे सोशल मीडिया में ही मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वर्षों से घर में पड़े तबला वीर्णा जैसे मुजिकल इंस्टुमेंट को निकाल कर रियाज करना शुरू कर दिया है आप भी ऐसा कर सकते हैं इससे आपको संगीत का आनन तो मिलेगा ही पुरानी आदय भी ताजा हो उठेगी यानि मुश्किल की इस घड़ी में आपको मुश्किल से एक ऐसा पल मिला है जिसमें आपको न केवल अपने आप से जुड़ने का मोका मिलेगा बलकि आप अपने प पर मुझे रूड की से ससी जी ने पूछा है कि लोगडाउन के इस समय में मैं अपनी फिट्रेश के लिए क्या करता हूं इन परिस्तितियों में नवरात्री का उपास कैसे रखता हूं मैं आपको बता दो मैंने आपको बाहर निकलने के लिए मना किया है लेकिन आपको अप अपने आपको जानने का प्रयास करो जहां तक नवरात्री के उपास की बात है यह मेरी और शक्ति के भक्ति के बीच का विशह है जहां तक फिट्नेस की बात है मुझे लगता है कि बात लंबी हो जाएगी तो मैं ऐसा करता हूं कि मैं सोशल मीडिया में मैं क्या करता हूं उ मैं करता हूँ संभवत हो उस में से कुछ बाते आपके काम आ जाए लेकिन एक बात समझ लीजिए कि मैं फिटनेस एक्षपर्ट नहीं हूँ और नहीं मैं योगा टीचर हूँ मैं सिरफ प्रैक्टिशनर हूँ हाँ जरूर मानता हूँ कि योगी के कुछ आसनों से मुझे आपडाउन के दोरान आपको भी हो सकता है ये बाते कुछ काम आ जाए साथियो कोरोना के खिलाब ये युद्ध अभुत्पूर्व भी है और चुनवतिपूर्ण भी इसलिए इस दोरान लिये जा रहे फैसले भी ऐसे हैं जो दुनिया के इत्यास में कभी देखने और सुन को नहीं मिले कोरोना को रोकने के लिए जो तमाम कदम भारत वाच्यों ने उठाए हैं जो प्रयास अभी हम कर रहे हैं वही भारत को कोरोना महामारी पर जिद दिलाएंगे एक एक भारतिय का संयम और संकल भी हमें मुश्किल सिति से बहार निकालेगा साथ साथ गरीबों के प्रति हमारी संवेदनाई और अधिक तीव्र होनी चाहिए हमारी मानवता का वास इस बात में है कि कहीं भेर भी कोई गरीब दुखी भूका न जराता है तो इस संकट की घड़ी में हम पहले उसका पेट भरेंगे उसका जरूरत की चिंता करेंगे और ये हिंदुस्तान कर स सकता है ये हमारे संसकार है ये हमारी संस्कृत ही है मेरे प्यारे देशवासियों आज हर भारतिय अपने जीवन की रक्षा के लिए घर में बंध है लेकिन आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास के लिए सारी दिवारों को तोड़कर आगे निकलेग देश को आगे ले जाएगा आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए सुरक्षित और सावधान रहिए हमें ये जंग जीतना है जरूर जितेंगे मन की बात के लिए फिर अगले मेहने मिलेंगे और तब तक इस संकटों को महत करने में हम सफल हो भी जाएं इसी एक कलपना के साथ इसी एक शुब कामरा के साथ आप सबको बहुत-बहुत धन्यवाद करों तो पेल आइक अपे बूलों को नहीं और दिक जाने पापने डॉग ऑन करों तो www.starwoodsadvice.com कर दो